आज हम इस चैप्टर का एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम Functions एंड उनके टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। इस टॉपिक में हम ये सीखेंगे कि Function कितने टाइप के होते हैं और उन्हें हम किस प्रकार रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलिए अब हम इस टॉपिक को पढ़ने से पहले Function के कुछ कंसेप्ट रिवाइज कर लेते हैं। हम पढ़ चुके हैं कि Function क्या होता है। Function एक रिलेशन का स्पेशल टाइप होता है, जिसमें सेट ए से सेट बी में डिफाइंड कोई रिलेशन इस तरह का हो कि ए का प्रत्येक एलिमेंट बी के केवल एक ही एलिमेंट के साथ रिलेटेड हो, तो वह रिलेशन Function होता है। या हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि ordered pairs x comma y का सेट Function होगा यदि प्रत्येक x कोऑर्डिनेट के लिए केवल एक ही y कोऑर्डिनेट हो, या फिर प्रत्येक x कोऑर्डिनेट केवल और केवल एक ही y कोऑर्डिनेट के साथ मैप्ड हो। Function को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं जहां a इस Function का डोमेन एंड b इस Function का कोडोमेन होता है। तो इन सभी कंसेप्ट पर बेस्ड एक रिकॉल टेस्ट है, जिसमें हमें तीन एरो डायग्राम्स दे रखे हैं और हमें ये बताना है कि इन रिलेशंस में से कौन सा Function होगा। तो अब आपको इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करना है। So please pause the video here and take two minutes to solve this question. I hope आप में से काफी स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। यदि हम सबसे पहले रिलेशन को देखें तो हम यहाँ देख सकते हैं कि यह Function नहीं होगा, क्योंकि सेट ए का एलिमेंट टू सेट बी के किसी भी एलिमेंट से रिलेटेड नहीं है। इसी प्रकार यदि हम सेकंड एरो डायग्राम को देखें तो यहाँ भी Function नहीं होगा, क्योंकि सेट ए का एलिमेंट वन सेट बी के दो अलग-अलग एलिमेंट्स के साथ रिलेटेड है। अब यदि हम थर्ड एरो डायग्राम को देखें तो हम देख सकते हैं कि यहाँ Function होगा, क्योंकि ए का प्रत्येक एलिमेंट बी के किसी न किसी एलिमेंट के साथ रिलेटेड है। अब हम डोमेन, रेंज एंड कोडोमेन के बारे में भी पढ़ चुके हैं। यदि हम थर्ड एरो डायग्राम को देखें तो इसका डोमेन होगा one comma two comma three comma four and इसका कोडोमेन होगा P Q R S T. And अब यदि हम इसके रेंज की बात करें तो रेंज होगी क्यू आर एस, क्योंकि बी के केवल क्यू आर एस ही ए के किसी न किसी एलिमेंट से रिलेटेड हैं।